राजस्थान के सरकारी और प्राइवेट इस्कूल से जुड़े करीब 27 लाग स्टूडेंस का इंतिजार अब खत्म हो गया है। जारी किये हैं। जबकि छात्रों का 96.89 प्रतीशत रहा। इसमें 95.72 प्रसेंट बच्चों ने पास किया है। ये पास परसेंटेज पिछली वार से 1.22 परसेंट ज्यादा है। और इसमें गॉर्मन्न स्कूल का रिजल्ट 94.54 परसेंट रहा है। और प्राइवेट स्कूल का 97.38 रहा है। सीकर, दौसा, अलवर, अजमेर और नागोर ये आठवी के परिच्छा में टॉप जिले हैं। सबसे उपर के जिले हैं। इसमें करिब-करिब 49.929 बच्चे ऐसे हैं जो कैटेगरी के हैं। जो 33% मार्क से कम हैं, उनको सप्लिमेंटरी के लिए हम एक मौका देंगे। जुलाई माह में सप्लिमेंटरी की जाएगी। ताकि उनको पास करने का मौका मिल सके और नाइंत में वो जा सके। इसी भाती क्लास फाइव के जो अभी रिजल्ट टिकलेर किये हैं आठवी के साथ है। ये मुल्यांकन रिजल्ट है। इसको हम पास फेल से नहीं जोड़ते हैं। लेकिन बच्चे का असेस्मेंट देखते हैं। उसके लर्निंग आउटकम्स में क्या सुधार है। वो चु 97.06% बच्चों ने पास किया है इसमें। इसमें प्राइवेट स्कूल के 97.4% है जबकि गौर्मेंट स्कूल के 96.79% है। दोनों ही पाच्वी और आठ्वी में अगें चात्राओं चात्रा से आगे रही हैं। यहां भी चात्राएं 96.89% पर हैं। और चात्र यहां जोड़त 96.89% और गर्ल्स 97.23% पर रही हैं। चात्राओं आगे रही हैं। इसमें 9538 बच्चों को कैटेगरी ई आई है। परन्तु यह फेल नहीं होंगे फिफ में। फिर भी उनको पास करने के लिए सप्लिमेंटरी एक्जाम इनके लिए भी जुलाए में आयोजित किया हमारा रिजल्ट है। तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही अभी जो हमारी जो दस्वी के रिजल्ट के जो अभी बच्चे आये थे यहां जैफूर के जो टॉप किये हैं। उन सबको उनके पेरेंस को उनके प्रिंस्पल्स को हम सबको बढ़ाई देना च बढ़ाई देना है। यहां जो नहीं है।